परामो में चोरी और छिंतई की घटनाओं को अंजाम देने वाले एक बड़े गैंग का परामो पुरिश ने परदाफास कर दिया है जिसका नाम है कोड़ा गैंग जिहां ये वही कोड़ा गैंग है जो हाल के दिनों में अलग-अलग इलाकों से लोगों से पैसे छिंता था जिहां ये वही कोड़ा गैंग है जिसने अपने दम पर अपने साथियों की मदद से अलग-अलग इलाकों में कई लूट और छिंतई की घटनाओं को अंजाम दिया ह आपको बता दें कि कोड़ा गैंग के दीपक कुमार यादव, राहुल यादव, सुनिल लट ये तीन जो मुख्य आरोपी हैं अपराधी हैं जो कोड़ा गैंग में शामिल है और इनहीं की मदद से ये पूरे घटनाओं को अंजाम दिया जाता था इनहें पकड़ा गया है इस इसके अलावे दो मोटरसाइकल भी पूरिष ने जत किये हैं ये दोनों मोटरसाइकलों पर फरजी नंबर लगा कर रखे गाय थें इसके अलावा जो डिक्की खोलकर पैसा निकालने की बात अवारदात को अंजाम दिया गया था तो डिक्की कोलने के जो आजार होते हैं उस साथ रखती थी और जरूरत पढ़ने पर इसका इस्तमाल करती थी तो वो खुजली करने वाली जो दवा है उसे भी पुलिश ने बरामत किया है इस मामले में पलामो के स्पी चंदन कुमार सिन्धा ने प्रेस कांफरेंस कर पूरे मामले की जानकारे दी उन्होंने बताया कि कुछ रोज पहले यानि कि दिसंबर महीने में ही रिजवानुल हक अंसारी जिनका की पांकी के इलाके से डिक्की में रखा 90,000 रुपया इन गैंक के लोगों ने उड़ा लिया था इसके अलावा एक और घटना इसी महीने में तेश तारीक होई थी कीरन देवी के साथ पांकी के इलाके में ही 40,000 रुपया इनका उड़ाया गया था इनसे गायब किया गया था इन दोनों मामलों के बाद पांकी में मामला F.I.R. दर् जाते हैं और बहुत ज़्यादा कंसस नहीं है पैसे के मनें कि जो ला लेके पैसा ने जा रहे है या बहुत ज्यादा पांकी में देशंबर में ही गटई दोनों में ही कांड दर्जवा था उसका गेंग का उद्धेदन भी हो गया और उसके तीन अपराधी और उनके सहियों करने वाले दो पांच की गिरफतारी हो गई है और उसका एक किंग तीन है जो फरार है वह वरसों से पला मुंने रह रहा था बहुत बड़ी संभावना कि बहुत सारे अपराधों उसने इंज करतार होई है और हम लोग इस गेंग को उद्धेदन के वाल दिस चाहिए आए